17 सितंबर देश के प्रधान मंतिर नरेंद्र मोधी के जनमोच सव कारेक्रमों का शुभारंब भाश्पा कारेले में प्रदशनी ग्यानाश्र योजना में आदर्श शिक्षक की भूमी का में नजर आए कलेक्टर स्वरब सुमन प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए दिये टिप्स बाजपर प्रदेश उपाद्यक्ष सुनीता वालमी की का नगर आगमन पर हुआ भाव भीना स्वागत वालमी की समाज ने सौपा गया पर और 17 सितंबर कोवीटी का करन महाबियान बने जनबियान कलेक्टर वो एसपी ने किया आवान नमस्कार स्वागत है आपका सीटियल चलमर अब तकी तमाम खबरों के साथ मैं कोशीमा और आई अब देखते हैं खबरे विस्तार से आज जुनार्दे विदायक सुनील उइके ने कलेक्टेट पहुँचकर कलेक्टर सौरब समन को सरकार द्वारा चलाये जा रहे कोविड-19 वैक्सिनेशन अभियान में दूरस्त शेतरों के लिए वैक्सीन वैन की चाबी सौपी विदायक सुनील उइके ने बताया कि जिले का कोई भी व्यक्ती टीका करंट से छूट न जाए इस मनशा से यह वैक्सीन वैन पूरू मुख्यमंतरी कमलनात इवं जिले के सांसत नकुलनात के निर्देश पर उनके स्वयम के वै पर क्रै की गई है जिसका संपूर्ण खर्च जैसे ड्राइवर, मेंटिनेंस, आदी का खर्च पार्टी उठाएगी प्रशासन को इसमें मात्र स्टाफ और वैक्सीन उपलब्द कराना होगा जिससे पहुँच विहीं शेत्र जो की वैक्सीन लगवाने से छूट गए हैं, वहां भी वैक्सीन लगाई जा सके जो नारदेव शेत्र के अधिकतर गाउं ऐसे हैं जहां अभी भी वैक्सीन नहीं पहुँच पाई है इस वैन के माध्यम से वहां वैक्सीनेशन का कारे आसानी से किया जा सकेगा जानते हैं कि कोविड में जो वैक्सीन पूरे प्रदेश और देश के अंदर लग रही है तो उसी प्रकार घमलनाची और नपुलनाची की निर्देश पर तुकि जुनारदो वैक्सीनेश का सबसे बड़ी वैक्सीन होने के पारण कई बार बहुत सारी कठनाईयों का सामना लोग जागरूपी हुए हैं और सासान सासन की मदद से जन्पदी जीव की मदद से लोग वैक्सिनेट हो रहे हैं लेकिन आज भी ग्यामीड सेत्र में ऐसी जगे हैं जहां पर वैक्सीन नहीं लगता रही हो नहीं पहुंच पार ही है तो जिसको द्रस्कियत रख्टे हुए मैं और हमारे साथियों ने हमारे ब्लाक कॉंग्रेस कमेड़ी के अध्यक सही सभी हमारे साथियों ने मानी कमलनाजी और नकुलनाजी से आगरे किया उनके निर्देश पर आज ये कोविड वैन यहां पर हमने कलेक्सर मौदय को सौपी है जो कि अब एक या दो घंटे के बा पा रहें जहां लोग आ नहीं पा रहें ऐसी जगे में लियोमों अपनी लगाके वैक्सिन पहुता के और गाउं तक ग्राम तक आखी छोड तक लोगों को वैक्शिन लगाने का काम करेंगे और हमारा लक्ष है मानी कमलनाजी और नकुलनाजी का निर्देश से कि हैंडेट पर्सेंट श्चन पेसे हमारा हो तो मैं लक्ष है कि जिले में सबसे पहले जो नार्दो एकशिन अजगे हैं आज मानी कमलनाजी और नकुलनाजी के स्भयोग से वेंस होपी गई है और सबसे महात्पून बात में आपको यह बताना चाहता हूँ कि यह जो वेंन है यह सासन यह प्रसासन के वे से नहीं चलिए कि माननी कमलनाजी और नकुलनाजी के सहयोग से श्वयम के बेपे इसका देजल इसका ड्राइबर जब तक वैक्षिनेट खतम नहीं हो जाता तब तक ये गाड़ी वसाफन साफन को बीयोमों को उपलप्त करा दी जाएगी और उसका आने वाला जो वै है चाहे वो ड्राइबर के रूप मे हो जो प्रदेश भाजपक यू पाद्यक्ष श्रीमती सुमित्रा वाल्मिकी का वाल्मिकी समाच की ओर से भाव भी ना स्वागत किया गया तथा उन्हें गुर्द्वारा प्रांगन में वाल्मिकी जी की प्रतिमा लगवाने तता ग्यापन भी सौपा गया इस अवसर पर उनके साथ भाजपा जिला अध्यक्ष बिवेक बंटी साहू सहित भाजपा नेता कारे करता भी वजूद थे साथ बंटी थे करता सब्सक्राइब हर चैची घृ करता हमां सूर्पा नेता थे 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 दोन हूख को अवर करता यह या ओठीड Not लिए आगर जियो जियो जागे लाजे लाजे एशुम्हात किता है सब्स्दमागरी कुमरे सुक्तर तारी दुम्जे बूर सुराट्याका इससे ज्रबत कालशाजी के आदाशें जी ज्रबत कालशाजी को वाहिगू वाले गुलू। आज बालमिकी समाज की सान एवं मद्द प्रदेश भारती यहन्ता पाटी की प्रदेश उपाद्यक्ष छिन्दवाडा में आगमान हुआ जिसके लिए बालमिक समाज के समस्त लोगों ने उनका अर्दिक अभिनंदन करे और स्वागत किये और बालमिकी गुर्दवारे में उनका सम्मान किया गया बालमी की समाज दोवारा नगर निगम में करमचारियों का माध्यम से उनको ग्यापन सोपा गया जिसमें नगर निगम की कई समस्याओं से उनको आउगत कराया गया और उनसे मांगी गई कि नगर पाली का की जो समस्याओं उनको पूर्ण करने के लिए सासन प्रससन से हमारा स किया जाए तो हमारा मतलँ निविदन है मेडम से निविदन है कि वह सासन को और कलेक्टर साम को देखे यहाँ पर निमीति करण के आदिस जाहरी करवावे साथ ही जो क्लेक्टेद मिलता है करमचारी यह को वह यहाँ पर 5 वर्सों से नहीं मिल रहा है, तो मौडम से निवेदन किया गया है सुमीतर जी से, कि वो कलेक्टर साथ को निर्देश देखे, जो कलेक्टर रेड प्रती वार मिलता है, वो दिया जाए, उन से मांग की गई है, साथ ही पड़े लिखे, जो करमचारी हैं, उनको प्रमोसन दिया जाए, प्रमोसन का लाप छिनवाडे में नहीं मिल रहा है नगर निगम में उसको तकल लागू किया जाए उसके पच्चात पड़े के कर्मचारी के साथ ही ठेका परता नगरपालिकर से समाति किया जाए जिले में 17 सितंबर को वैक्सिनेशन महा भियान 3.0 के तहत एक लाख लोगों को कोविड का टीका लगाने का लक्ष रखा गया है कोविड संक्रमन्ट से बचाओ का एक मात्र उपाय कोविड वैक्सीन है जिले के पात्र लाभारतियों में से लगभग 70 प्रतिशत लाभारती कोविड वैक्सीन का पहला टीका लगवा चुके है कलेक्टर सौरब सुमन ने अपील करते हुए कहा है कि जिले के जो भी पात्र लाभारती टीका करण से शेश रह गए हैं और अभी तक टीका नहीं लगवाया है तो वे 17 सितंबर को आयोजित वैक्सीनेशन महावियान 3.0 में बिना किसी भ्रम के निडर होकर शामिल हो और अपने नजदी की टीका करण केंदर पर जाकर टीका जरूर लगवाएं जिला प्रशासन द्वारा विबिन इस्थानों के लिए मोबाइल बैन के माद्यम से भी टीका लगवाने की विवस्था की गई है कोविड को पूरी तरह हराने में शासन प्रशासन का सहयोग करें और कोविड वैक्सीन का टीका जरूर लगवाएं उन्होंने बताया कि 17 सितंबर के बाद भी टीका करन का कारे लगवातार जारी रहेगा लग चुका है अभी भी 30 प्रतिशत लोग बचे हुए हैं सबों से मेरी अपील है बड़ी संख्या में घरों से बाहर आएं आपके घर के आसपास हर जगे केंद्रों मिलेंगे आपको और कई स्थानों पर मुबाइल वैन के माध्यम से आपके अल्मोस्ट दोर स्टेप पे आपको टीका करन की सुविधा प्राप्त होगी इसलिए बिना किसी भ्रहम में परे बिना किसी डर में आएं सभी लोग बड़ी संख्या में बाहर आएं टीका लगवाएं और सत्रा तारीक के बाद भी लगाता टीका करन का कारिकरम रहेगा हम लोगों का लक्ष है कि हम यथा शिखर जिले में शत्प्रतिशत लोगों को प्रत्थम डोज लगाएं और अगले तीन माह में शत्प्रतिशत लोगों को दुईतिये डोज भी लगा सके हैं प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी के संबन्द में मागदर्शन प्रदान करने के लिए प्रारंब किये गए नवाचार ग्यानाश्रे की कक्षाएं कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए राजमाता सिंदिया कन्या पीजी महा विद्याले छिनवाड़ा में पुनः प्रारंभ हो गई हैं जिसमें विषए विषिशग्यों वर प्रशास्निक अधिकारियों द्वारा विषयवार विध्यार्तियों को मागदर्शन दिया जा रहा है आज कलेक्टर सौरव सुमन ने विद्यारतियों की कक्षा ली और प्राता साड़े साथ बजे से साड़े नौ बजे तक भारतिय राजनीतिक वा समविधान के बारे में पढ़ाया और प्रतियोगी परिक्षाओं के द्रश्टिगत महतुपूर्ण जानकारियां साजा की वो आवशक मागदर्शन भी दिया कतिपे कारणों से कक्षा में सम्मिलित नहीं हो सके विद्यारतियों के लिए कक्षा की लाइब वीडियो लिंक भी उपलब्द कराई जा रही है एक शुक विद्यारति इन लाइब कक्षाओं का भी लाब उठा सकते हैं द्वारा शक्ति के प्रज़क्तरन का सिद्धान दिया गया है यह दे इस्टिविशन ओफ पावर शक्ति का भित्राइब लिए राइट नौँ या स्टडी इन सेपरेशन ओफ पावर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन को लेकर भाज़पा नेताओं कारेकरताओं में उत्साह साफ देखा जा सकता है सेवा ही संगठन कारेक्रम के तहद जहां एक और प्रधान मंत्री की जन्म दिन पर विबेन सेवा कारे किये जा रहे हैं वहीं भाजपा कारेले में प्रधान मती नरेंडर मोदी के जीवन काल और उनके कारेों को लेकर प्रदर्शनी लगाई गई है उलता झारोड़ की नरे प्रदर्शनी नरे बातिभान प्रदर्शनी कारेल अकफ़ के जीवन कारेले जीवपान. में अब ग्राओनर में चिंण लेक़न सेाच्बा को भ्ल typical चिंग, जीविए। 4-3 बा oh, में जीएधा है 5-10 चंदशनी अले आ र点ड़ा स्बिक में प्रदान मंद्री नरेंद्र मोधी के जन्म दिवस के एक दिन पूर्व भारती जन्ता पार्टी मद्यपदेश द्वारा चलाए जा रहे सेवा समर्पन अभियान के अंतरगत नगर मंदल भाजपा द्वारा भाजपा जिला अध्यक्ष विवेक बंटी साहू एवं भाजपा नेताओं के साथ नगरिये शेत्र के विभिन देव स्थानों पर स्वच्छता अभियान चलाया गया प्रमुक रूप से बैल बजार इस्थित महाकाल मंदिर वाड क्रमा ग्यारा इस्थित सकंद माता मंदिर एवं टीबी सेनेटोरियम इस्थित दादाजी मंदिर में भाजपा नेताओं ने स्वच्छता अभियान चलाया इस अवसर पर विशेश रूप से भारती जनता पार्टी जिला अध्यक्ष विबेग बंटी साहू बाजपा नगर मंदल अध्यक्ष अंकुर शुकला नगर मंदल महामंत्री ओम चौरसिया नगर मंदल उपाध्यक्ष जितेंद्र ठाकुर एवं बड़ी संख्या में भाज पार्टी कारकरताओं के द्वारा समस्त भाजपा नेताओं एवं कारेकरताओं से इस कारेकरम में अधिक से अधिक संख्या में उपस्तित होने की अपील की है पार्टी कारकरताओं के द्वारा समस्त देविस्थानों पर सच्चता अवियान चलाया जा रहा है प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी के 71 जन दिवस के अफसर पर आज पार्टी के कारकरताओं द्वारा यहाँ टीवी सेनेटोरियम दादाजी मंदिर और इसके पूर्ब में हमने नया बेलवजार के महाकाल मंदिर और इसकन माता मंदिर रामभाग में भी हमने भारतियंता पार्टी के कारकरताओं ने बाजपा जिलत्यक विवेक बंटी साहू के नित्रत में सच्चता अवियान चलाया और कल देश के अशश्वी प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी के जंदिवस के अफसर पर समस्त देव इस्थानों पर अनुमान चालीसे का पार्ट मिष्चान वित्रण एवाम आतिश बाजी करके भारतियंता पार्टी के कारकरता माननी प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी क कि लंबी आयू उनके स्वास्त लाव हेतू कामना करेंगे और आगामी दिनों में भी सेवा समर्पण अवियान के अंतरगर्द स्वास्त शिविर रक्तदान शिविर दिव्यांगों को उपकरन वित्रन करने हेतू ऐसे विबिन्द कारक्रमों का अजन भार्तियंता पार्टी दाओर किया जा रहा है आम जन्मानस ते हमारा निवेधा ने कि 17 सितंबर को माननी प्रदान बंत्री मोदी जी के एक्तित चैवं क्रतित पर एक प्रदर्शनी भाजबा कार्याले में लगाई जाएगी सभी आम जन्मानस उस प्रदर्शनी का दर्शन करके और मोदी जी के जीवन के बारे में जाने जैहिन भारत। वा निजी हमालों ने स्वापा। जो पहले चेनवाडा से अपना सराय रहुला जाती थी और उसका ठहराव सराय रहुला होता था। अभी चूंकि नई समय सांड़ी में रेलवे ने सराय रोला में ठहराव बन कर दिया है। तो आज इससे हमारे छिनवाला जिले के प्राइबेट कुली, हमाल और वैपारी, फुटकर वैपारी ये तीनों बहुत प्रभावित हुएं। और आज इनकी आर्थिवस्ता अक्ष्यन देनी है। चूंकि श्टापेज खत्म कर दिया गया है। इसलिए हमने आज राज्यपाल महदया सुत्री अंसुईया हुई के जी से रेलवे के डेलिकेशन, बैपारी और अधिकारियों के साथ ये मांग किये। या तो सबूर वस्ती में पार्सल सुविधा दी जाए, अब अताल कोड एक्ष्पेस का महा श्टापेज किया जाए, या पुराने खूर पुराली के अनुसार रेलवे का श्टापेज सराय रोहला में था, उसे नीमित किया जाए। युवा भाश्पा नेता शंटी बेदी के जन्मिदिन के अवसर पर उनके साथियों द्वारा विब्धिन सेवा कारे किये गए। व्यवा भाश्पा नेता श्टापेज गयर ए। तेरी उमरी की फुलवारी में खिला नया एक फुलुबारक सागिरा हो मुबारक सागिरा आज भाजपा युवा नेता संटी वेदी का जनम दिन सेवा ही संकल्प के रूप में सभी युवा सांतियों ने मनाया हैं सबसे पहले बादसी सुग्रे पतल पिरलो की नगर में बच्चों को कपड़े एवं खाने के पैकेट वित्रित किये गए पत्पस्चाथ हमने पौदर रोपन किया गया संकल लिया गया परवांड की रख्चा के लिए उसके बाद हमने व्रद्दा आश्रम में बुझूर्गों को पल वित्रण किया गया और उनका आश्रवात लिया गया और जनम दिन पर सभी युवा सांतियों ने अलाग अलग काम कर रहा है आज तभी युवा सांति ने संटी वेदी जी को बदाई दी है जयहिन जया भाराव बरती महंगाई के खिलाफ जिला कॉंगरेज जुकी जोपडी प्रकोष्ट के नेतरत्व में लगतार धर्ना प्रदशन किया जा रहा है आज शहर के दो वार्डों के रहवासियों ने रैली निकालकर डीजल, पेट्रोल, केरोसिन, रसोई, गैस, सहिद, अन्य सामगरी के द पहुचाने के लिए प्रदशन में शामिल दोनों वार्ड के निवासी एवं जुग्गी जोपडी प्रकोष्ट के पदादीकारियों एवं कारे करता हाथ में रसोई, गैस, सिलेंडर लेकर निकले उन्होंने महंगाई के साथ ही केंद्र और प्रदेश सरकार के खिलाब जम कर नारे बाजी की, महंगाई के विरोध में निकाली गई रैली में फिरोज खान, उशा राउत, सीमा विनोद साहू, अश्फाक कुरेशी, शानु कुरेशी, विनोद सूरिवन्शी, इर्फान मंसूरी सहित पदादीकारी कारे करता एवं दोनों वार्ड के रहवासी मौज घर की जो डेली की यूज होते वाली चीजे जो है, इसके डेली रेट बढ़ रहे हैं, चाहे हम सिलेंडर की क्या बात करें, क्या है पेट्रोल डिजल की बात करें, चाहे खाने की तेल की बात करें, हर वो चीज जो गरीबों की रोज डेली मरा की जो ज़रुरत की चीजे हैं उसमें दिनन दिन इन लोग बढ़ाई बढ़ोत्री करते जा रहे हैं कॉंग्रेश के हर जिले में हर वाडो में धरना प्रदर्शन हो रहा गरीब जनता की आवास जाए और ये गरीब जनता की हित में कम से कम ये जो भाव इनोंने बढ़े हुए बढ़ाई हैं कि काम करें सुमाश कॉलोनी इस्तित वरिष्ट पत्रकार राजेश करमेले के निवास पर श्री गणेश जी की सुन्दर प्रतीमा की स्थापना की गई है 15 सितंबर को महिला मंडल सदस्यों ने भजन कीरतन कर श्री गणेश जी की वंदना की सुमाश का मंडल श्री गई हैं लिवास काम की अध्योनी इस्तित वरिष्ट पत्रकार पत्रकार राजेश जी के ने जीनिवास के अध्यु खिले। मिनम्र्वी राजिञ वो बात रहें कि की संदर है माघने पे नादम ने सोए कि के आदम नादम ने सोए को पहन जने आ रहे तो पहन मेह कर आ रहे है वो बनाते चले, वो ने पैदर चले आ रहे हैं हमें गुब्रों की राखे, वो बनाते चले आ रहे हैं तिक इंदर है मा तेरी नगरी जिनके पैरों पर आउंगी आजे शिते पैरों पर आउंगी आदि की नगरी में ने पाऊ उनन दुवारा कितना सुन्देरा मैं नात तुवारा उननात तुवारा इस नगरी पे खाल कर बतर हम बन जाएं इस नगरी पे खाल कर बतर मंदिर चक भो जाएं इस नगरी पे खाल कर बतर हमारा इस नगरी पे खाल कर बतर हमारा इस नगरी पे खरा राजेश करमिले जी के खाल को सापने है पुतुत लक्ष में गौधुली व्रदाश्रम में इन दिनों श्री गणेश उत्षव की रौनक दिखाई दे रही है व्रदाश्रम में स्थापेश श्री गणेश जी की मूर्ती का प्रति दिन बुजर्गों द्वारा पूजन पाट किया जा रहा है वही भजन कीर्टन के स्वरों से गौधुली व्रदाश्रम में पर्व की रौनक साफ देखी जा सकती है वही भजन के स्वर्दाश्रम में पर्व की रहा है और आईए अब आपको कराते हैं शहर में विराजित गणेश पतिमाओ के दर्शन झाल के स्वर्दाश्रम में पर्व की रहा है झाल के स्वर्दाश्रम में पर्व की रहा है यजन के स्वर्दाश्रम में पर्व की रहा है यहादो शजयाँ झाए को से भी लेकोर्क दाल यहादी जोजाए अंहीं जोजाए ले आंग उटे जोए आजेया व्हे कुड़े ती मीनेंगर में एक की ही ही तप में एक केडियागर इन्चेज भइन्च के मैं न क्जिव लेक वाफय स्ल cidade शुच सिर्ड़ियर आजेया में एक कुडर आजेगि एक काुड़ भूयून्स मियुथ लोग दोखे लोग देवाद में आपके लोग देवाद नहीं लोग देवाद नहीं चलते चलते एक नजर फिर आज की 17 सितंबर देश के प्रधान मंतिर नरेंद्र मोदी के जनमोच सव कारेक्रमों का शुभारंब भाश्पा कारेले में प्रदशनी ग्यानाश्र योजना में आदर्श शिक्षक की भूमी का में नजर आए कलेक्टर स्वरब सुमन प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए दिये टिप्स बाजपर प्रदेश उपाद्यक्ष सुनीता वालमी की का नगर आगमन पर हुआ भाव भीना स्वागत वालमी की समाज ने सौपा गया पर और 17 सितंबर कोवीटी का करन महाबियान बने जनबियान कलेक्टर वो एसपी ने किया आवान ये तो थी अब तक की तमाम खबरे कुछ नई खबरों के साथ आप से फिर होगी मुलकात अब तक लिए हमें और हमारी ग्लोबल टीम को दीजे इजाज़त नमस्कार